मेरे भाई की शादी थी, इसलिए पूरा गेस्ट हाउस सजाया गया।
क्या बोल रहा है बहू?
कुछ सुना रहा हूं, ध्यान से सुनना। मेरे भाई की शादी थी, इसलिए पूरा गेस्ट हाउस सजाया गया और Tewatia ने कल ऐसा धोया कि आग ऐसी लगाई, मजा आ गया। <laughs> नमस्ते, मैं बउआ।
नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं raunak. देखना शुरू कर चुके हैं आप टी ट्वेंटी लीग स्पेशल रणतंत्र। और पंजाब की टीम को क्या ही बोलें, एक भी ipl ट्रॉफी अपने नाम न होने वाले बेंगलुरु वालों को तो इंटरनेट पर लोग बेरहमी से ट्रोल करते हैं। दिल्ली वालों पर भी इतने जोक्स बन चुके हैं कि वो सारे जोक्स अगर इकट्ठा कर दो तो कश्मीरी गेट बस अड्डे पर अच्छे खासे दामों में वो जोक की किताब बिक जाएगी।
लेकिन पंजाब वाले इस मामले में थोड़े लकी हैं। चौदह साल में ट्रॉफी के आसपास भी नहीं फटके, लेकिन कोई ट्रोल नहीं करता। मतलब इकहत्तर करोड़ रुपए थे इस टीम के पास ऑक्शन में खर्च करने के लिए। कायदे से तो इनको ये सारे रुपए एक ही खिलाड़ी को लेने में खर्च कर देने चाहिए थे,
लेकिन उस खिलाड़ी को नहीं खरीद पाए जिसने इनके जीवन में धान बोया है। भाई साहब, नाम तो सुना ही होगा, Rahul Tewatia,
जिसने एक बार फिर खड़ी कर दी पंजाब की खटिया। एक काम करते हैं, शुरू से शुरू करते हैं। गुजरात वालों ने टॉस जीता और पंजाब को बोला जाओ भैया बैटिंग करो।
पंजाब वालों ने कैप्टन मयंक अग्रवाल और जॉनी बेयरस्टो की जल्दी विकेट गिरने के बावजूद इतने बढ़िया खेल का प्रदर्शन किया कि देखकर लगा वाकई पंजाब वाले अब की बार जीतने को लेकर सीरियस हैं।
लिविंगस्टन लगातार दूसरे मैच में अपनी पावर हिटिंग का प्रदर्शन करते दिखे। शिखर धवन के साथ उनकी पार्टनरशिप टीम को चौंतीस रन से छियासी तक ले गए।
लिविंगस्टन ने एक बार फिर से शानदार बल्लेबाजी करते हुए सत्ताईस में चौसठ रन बनाए। उनकी फॉर्म देखकर कायदे से तो प्रीति जिंटा को दस बारह नींबू मिर्ची उनके हेलमेट पर लटका देनी चाहिए,
चाहे नींबू कितने ही महंगे क्यों ना हो, है कि नहीं, कि उनको नजर ना लग जाए। पंद्रह ओवर में पंजाब डेढ़ सौ रन के आसपास था और लग रहा था कि आराम से ये टीम दो सौ के ऊपर का टारगेट दे देगी,
लेकिन राशिद खान ने एक ही ओवर में लिविंगस्टन और शाहरुख खान को आउट करके उनके लिए एक सौ अस्सी रन बनाना भी सपने जैसा कर दिया। वो तो भला हो अर्शदीप सिंह और राहुल चहर का, जिनकी तेज पारियों की वजह से पंजाब वाले एक सौ नब्बे रन का टारगेट देने में मटर रहे,
मटर रहे, सॉरी सफल रहे।
ओ, आगे बढ़ते हैं। राहुल चहर ने शानदार चौदह गेंद में बाईस नॉट आउट रन बनाए, लेकिन कल किसी और ही राहुल के चमकने का दिन था। और Rahul Tewatia पर तो मेरी ओपिनियन हमेशा से पॉजिटिव रही है,
लेकिन आपकी ओपिनियन चाहे जैसी भी हो, उसको वेस्ट मत करो, उससे पैसे कमाओ। डिस्क्रिप्शन में जाओ, प्रोबो ऐप का लिंक दिया है, उस ऐप को अपने फोन में डाउनलोड करो। मैं तो कहता हूं घर में सबके फोन में डाउनलोड करना चाहिए, क्योंकि घर में सबके पास ओपिनियन होगी और उन सबको भी बोलने का कि वेस्ट मत करो अपना ओपिनियन। प्रोबो ऐप पे सिर्फ येस या नो में ओपिनियन देकर पैसे जीत सकते हो, हैं? आज उस पर आपको एक इवेंट मिलेगा
प्रोबो ऐप पे कि बेंगलुरु आज मुंबई को हरा देगी या नहीं। एक नजर देखो तो बेंगलुरु की टीम जबरदस्त कर रही है और उनके पास विराट कोहली, फाफ डुप्लेसी और सबसे खतरनाक दिनेश कार्तिक हैं। लेकिन मुझे लगता है कि लॉ ऑफ एवरेज के हिसाब से आज मुंबई को जीतना चाहिए, इसलिए मैंने तो नो पर ट्रेड किया है। वेल, आपकी जो भी ओपिनियन है प्रोबो पर बताओ, लकी हुए तो मस्त पैसे जीत के जाओ, Download Probo now. बिल्कुल वैसे ही जीत सकते हो जैसे कल गुजरात जीता। 190 के टारगेट को चेस करते हुए गुजरात की जो कहानी है वो इन तीन खिलाड़ियों के इर्द गिर्द घूमती है। एक तो है साई सुदर्शन, तमिलनाडु के इस 20 साल के नौजवान ने गुजरात के लिए अपनी डेब्यू इनिंग में 30 गेंदों में 35 रन की शानदार पारी खेली।
दूसरे खिलाड़ी वो जिनके साथ मिलकर साई सुदर्शन ने पार्टनरशिप बिल्ड करी, यानी शुभमन गिल।
2022 में कोलकाता से गुजरात शिफ्ट होने के साथ ही हमें शुभमन गिल का भी एक नया रूप देखने को मिला है। कोलकाता
में रुक रुक कर भयंकर रूप लेने वाले शुभमन गुजरात पहुंचते ही एकदम तेज तर्रार ओपनर हो गए हैं।
उनके 50 रन सिर्फ 29 गेंदों में आए। फ्रंट फुट हो या बैक फुट, गेंदबाज उन्हें कभी परेशान नहीं कर पाए। उनको देखकर लग रहा था कि बटलर के बाद दूसरी सेंचुरी इस साल उन्हीं की आवेगी,
लेकिन उनसठ गेंदों में उन्होंने 96 ही बनाया और फिर जब गिल आउट हुए तब सबको लगा कि गुजरात वालों को इस साल अपनी पहली हार मिलने वाली है। लेकिन हार का सोचने से ज्यादा मेरा दिल इस बात पे तड़प रहा था कि यार 96 तक अगर कोई बंदा पहुंचता है तो चार रन के लिए तो ऐसा तो नहीं होना चाहिए ना भगवान जी, हैं? क्या कहते हैं आप भगवान जी?
ए भगवान को मत बुला बार बार, अगर भगवान ने गलती से तेरे को एक बार बुला लिया तो
सॉरी सॉरी मैं ये कह रहा था पंजाब के गेंदबाज उनके ऊपर हावी हो गए शुभमन गिल के आउट होने के बाद।
आखिरी के दो ओवरों में रिक्वायर्ड रन रेट इतना बढ़ गया था जितना आजकल पेट्रोल के दाम बढ़ रहे हैं। जी हाँ, लेकिन आखिरी ओवर में जीतने के लिए जो चाहिए
था वो तब नामुमकिन सा लगने लगा जब हार्दिक पंड्या उसी ओवर में रन आउट हो गए। सब कुछ पंजाब के प्लान के मुताबिक जा रहा था और फिर क्रीज पर आए Rahul Tewatia. वही Rahul Tewatia जिन्होंने पंजाब को ही एक ही ओवर में पांच छक्के लगाकर दुनिया वालों को अपना नाम याद करवाया था।
शारजाह में खेले गए उस मैच में राजस्थान की तरफ से खेलते हुए राहुल ने पंजाब के ऊपर जो चोट करी थी उससे पंजाब कभी उबर नहीं पाया। और कल जो Rahul Tewatia ने किया है उसके बाद तो पंजाब वालों को ठीक होने में
दो तीन साल और लगेंगे। मतलब मुझे समझ में नहीं आता यार, एक ऐसा खिलाड़ी जो आपके पीछे नहा धोकर पड़ा है उसके लिए पंजाब ने ऑक्शन बिड करना भी जरूरी नहीं समझा है? समझ नहीं आता।
नतीजा ये हुआ कि एक बुरे सपने की तरह पंजाब का पाला Rahul Tewatia से फिर पड़ा। गुजरात को जीतने के लिए दो गेंदों में बारह रन चाहिए थे और Rahul Tewatia ने मिड विकेट के ऊपर से दो गेंदों में दो छक्के लगाकर एकदम महेंद्र सिंह धोनी की याद दिला दी।
मजे की बात यह है कि धोनी ने भी आखिरी दो गेंदों पर दो छक्के मारकर पुणे को जो जीत दिलाई थी वो भी पंजाब के खिलाफ ही थी। और पंजाब वाले Tewatia की ये दो शॉट्स, दो छक्के देखकर मन ही मन यही कह रहे होंगे, क्या
मतलब मेरा तो इतना लाइफ खराब हो गया है, इतना लाइफ खराब हो गया है मेरा।
गुजरात ये मैच छह विकेट से जीत गया और अभी तक इस टूर्नामेंट में अविजित बना हुआ है।
हम भी आपके साथ बने रहेंगे। आज शाम को हैदराबाद और चेन्नई का जो मैच है उसके बाद आपसे मिलेंगे और शाम को ही एक वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे। आप जरा चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, फेसबुक पे देख रहे हो तो पेज को लाइक करना, इंस्टाग्राम पे भी राम राम बोलना।
बाकी Rahul Tewatia की वो पारी अगर आपको पसंद आई हो, आपके चेहरे पर मुस्कान लाई हो, दो छक्के देखकर आप उछल गए हो, तो उनके लिए कमेंट बॉक्स में कुछ बढ़िया सा कमेंट कर जाइएगा, कमेंट बॉक्स खुला है। जी हाँ, बाकी डिस्क्रिप्शन में दिया है प्रोबो ऐप का लिंक,
उस लिंक को क्लिक करना मत भूलिएगा क्योंकि वहीं पर आपको ओपिनियन के पैसे मिलते हैं और अगर आप पैसे जीतो तो मुझसे ज्यादा खुश कौन होगा भाई।
So download Probo now, you will say wow. Subscribe करना हमारा channel. Thank you for watching, bye bye, take care, जय हिंद। मिलते हैं शाम को।
तंत्र।